हरिओम प्रिय दर्शकों, यदि आपकी वृषभ राशि या वृषभ लग्न है तो इस वीडियो को पूरे ध्यान से देखिएगा, समझिएगा। इस वीडियो में हम समझने वाले हैं, जैसे कि आपने थंबनेल में पढ़ा, ब्रह्मांड में बड़ी हलचल। 6 मार्च से लेके 31 मार्च असली खेल शुरू होगा। ये जो प्रिय दर्शकों ग्रहों का खेल है, ये मार्च के महीने में दिखने वाला है, होने वाला है। ये बेहद महत्वपूर्ण वीडियो है और इस वीडियो में हम जानने वाले हैं प्रिय दर्शकों, पूरे मार्च के महीने में जो ग्रह स्थितियां चेंज होंगी, क्योंकि 9 के 9 ग्रहों की स्थितियों में कुछ न कुछ परिवर्तन हो रहा है। कोई राशि परिवर्तन कर रहा है तो कोई नक्षत्र परिवर्तन कर रहा है, कोई उदय हो रहा है, कोई अस्त हो रहा है, कोई चरण परिवर्तन कर रहा है। तो देखा जाए तो कई सारे योग बन रहे हैं, साथ साथ योग बन रहे हैं। 4 राजयोग बनेंगे और 3 दुर्योग बनेंगे। तो ये मार्च का महीना बहुत सावधान रहने की भी ज़रूरत है और बहुत कुछ देने वाला भी है। तो क्या देगा, क्या नहीं देगा, क्या सावधानी रखनी है, क्या उपाय करने हैं, ये सब हम जानेंगे। आइए सबसे पहले हम ग्रह स्थितियों को देख लेते हैं एक बार। तो सूर्य से हम स्टार्ट करते हैं। तो सूर्य की बात करें तो सूर्य 14 मार्च को अपना राशि परिवर्तन करने वाले हैं और ये मीन राशि में गोचर करना प्रारंभ कर देंगे। और चंद्रमा 2.25 दिन में ही अपना राशि परिवर्तन करते रहते हैं। मंगल की बात करें तो मंगल 15 फरवरी को अपना राशि परिवर्तन करेंगे और कुंभ राशि में गोचर करना प्रारंभ करेंगे। और बुध की बात करें तो बुध 7 फरवरी को ही मीन राशि में और फिर 25 फरवरी को मेष राशि में गोचर करना प्रारंभ करेंगे। और देवगुरु बृहस्पति की बात करें तो ये राशि परिवर्तन नहीं करेंगे, ना तो नक्षत्र परिवर्तन, परंतु इस समय जो शुक्र के नक्षत्र में है, भरणी नक्षत्र में है, तो ये 16 मार्च को चरण परिवर्तन करने वाले हैं। अभी तक ये द्वितीय चरण में गोचर कर रहे थे, अब 16 मार्च से तृतीय चरण में गोचर करना प्रारंभ करेंगे। और प्रिय दर्शकों देखा जाए तो इसके अलावा शुक्र हैं, तो शुक्र महाराज भी 7 फरवरी को ही अपना राशि परिवर्तन करने जा रहे हैं। तो ये तो पहले शनि की राशि कुंभ राशि में गोचर करना प्रारंभ करेंगे 7 फरवरी से, और फिर 31 फरवरी, ये फरवरी नहीं मार्च, 7 मार्च से ये कुंभ राशि में गोचर करना प्रारंभ करेंगे और फिर 31 मार्च से मीन राशि में गोचर करना प्रारंभ करेंगे अपनी उच्च की राशि में।
तो यहाँ पर देखा जाए तो शनि देव अभी तक अस्त थे, अब उदय होने वाले हैं 17 मार्च को। राहु की बात करें तो राहु रेवती नक्षत्र में गोचर करते हुए और केतु हस्त नक्षत्र में गोचर करते हुए, राहु देखा जाए तो द्वितीय चरण में और केतु चतुर्थ चरण में गोचर करना प्रारंभ करेंगे 3 मार्च से। देखा प्रिय दर्शकों आपने, 9 के 9 ग्रह अपनी स्थिति में परिवर्तन कर रहे हैं इस मार्च के महीने में। इसीलिए मैंने लिखा कि ब्रह्मांड में बड़ी हलचल हो रही है, क्योंकि 9 के 9 ग्रह सभी स्थितियों में परिवर्तन कर चुके हैं, कर रहे हैं। तो अब हम सबसे पहले जान लेते हैं योग कौन से बनेंगे, राजयोग। तो राजयोगों की बात की जाए तो एक तो बुधादित्य योग जो आप अक्सर सुनते रहते होंगे, परंतु इस बार कुछ विशेष है इसमें। फिर बुधादित्य योग की बात के अलावा देखा जाए तो ज्ञान योग और साथ में कला योग बनने वाला है, और इसके अलावा देखा जाए तो सुंदर भारिया योग भी बनने वाला है। और इसके अलावा अब हम दुर्योग समझ लें तो एक तो द्वंद्व योग बन जाएगा, ग्रहण योग बन जाएगा और साथ में जड़ बुद्धि योग भी बन जाएगा। तो ये सात, वैसे तो कई सारे राजयोग और कई सारे और भी दुर्योग हैं, परंतु हमने मुख्य रूप से जो मेन मेन है उनको हमने समझा। तो ये पूरे महीने में क्या रिजल्ट, शुभ परिणाम मिलेंगे ये समझ लेते हैं। तो प्रिय दर्शकों, जैसे मैंने बताया कि शुक्र राशि परिवर्तन करने वाले हैं और साथ में यहाँ पर ये आपके कौन हो गए, राशिश हो गए और आपके लग्नेश हो गए। तो आपके राशिश होके लग्नेश होके कहाँ पर गोचर करेंगे, आपके दसम भाव, करियर के भाव में। तो आपके करियर में यदि कोई समस्याएं थी, आप जॉब करते हैं और जॉब में लग रहा था कि भाई मैं बहुत परेशान हूँ, मेरे साथ लोग कहीं ना कहीं वो व्यवहार नहीं कर रहे जो मैं मेरे साथ करना चाहिए, मैं जिसके काबिल हूँ, अर्थात उतना मान सम्मान, उतनी इज्जत नहीं मिल रही है, काम का बहुत ज़्यादा प्रेशर बढ़ रहा है, बस यही हो रहा है। आप इतनी मेहनत करते हैं, सब कुछ करते हैं, कुछ रिजल्ट नहीं मिल रहा। तो अब रिजल्ट मिलेगा आपको, प्रमोशन भी देखने को मिलेगा, साथ में और क्या मिलने वाला है, धन में वृद्धि। करियर के माध्यम से, आपके जॉब के माध्यम से आप धन प्राप्त कर सकेंगे और इस धन प्राप्ति से और क्या कर सकेंगे? कर्ज से मुक्ति। यदि आप लोन लिए हैं, कर्ज लिए हैं, तो कहीं ना कहीं आपको इस समय मौका मिलेगा जिससे आप, और ख़ासकर जब मीन राशि में शुक्र चले जाएंगे तब और भी बढ़िया हो जाएगा। क्या हो जाएगा? उच्च के हो जाएंगे शुक्र। अब जाने वाले तो इसे 31 मार्च को हैं, तो लास्ट ही होगा, परंतु शुरुआत तो मार्च से ही हो रही है ना, तो इसलिए ये मार्च जाते जाते आपको बहुत कुछ दे के जाएगा। अभी हम आगे चल के वीडियो जो आने वाली हैं सीरीज, उनमें विश्लेषण करेंगे विस्तार से और भी ज़्यादा, तो वहाँ और भी आप समझ पाएंगे। तो जुड़े रहिएगा चैनल से, सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो करियर में बहुत अच्छी स्थिति बनने वाली है, बदलाव होने वाला है। साथ में प्रिय दर्शकों, कर्ज से जैसे मैंने बता ही दिया कि मुक्ति मिलेगी। और जिन लोगों को गुप्त रोगों से संबंधित समस्याएं थी, ये मार्च जाते जाते कहीं ना कहीं उससे छुटकारा दिलाने में आपकी हेल्प करेगा। साथ में प्रिय दर्शकों, देखा जाए तो पारिवारिक वाद विवाद, लड़ाई झगड़े, ये सब यदि फंसे हुए थे, इनमें भी काफ़ी ज़्यादा राहत देखने को मिलने वाली है। स्थायी धन में वृद्धि और भूमि भवन की स्थिति में भी परिवर्तन होगा, भूमि भवन की भी प्राप्ति हो सकती है। प्रिय दर्शकों, देखा जाए तो यदि आप विद्यार्थी हैं, स्टूडेंट हैं, तो आपको भी कहीं ना कहीं यहाँ देखने को मिलेगा कि जहाँ तक अभी तक कमजोरी थी, जहाँ पर कुछ कमी रह जाती थी, वो भी इस समय पूरी होगी। तो ये सब लाभ आपको मिलने वाले हैं, परंतु सावधानियाँ बेहद ज़रूरी हैं और ख़ासकर ये मार्च के महीने में तो बहुत ज़रूरी है। आइए समझते हैं सावधानी क्या रखनी है। सावधानी एक तो पहली बात कि आप जॉब कर रहे हैं, प्रोफेशन में हैं, किसी भी तरह आप चाहे व्यापारी हों, तो आपको यहाँ पर सावधान रहना होगा इस बात को लेके कि आप जो कह रहे हैं सामने वाले को, चाहे आप जैसे जॉब करते हैं तो बॉस को कुछ कह रहे हों, या आपके जो कलीग हैं जो आपके साथ करते हैं काम, या आप व्यापारी हैं तो अपने ग्राहक से बात कर रहे हैं या किसी से भी पार्टनर से, तो यहाँ पर आपको कंफ्यूज नहीं होना है। आपको इस बात में नहीं पड़ना है कि मैं क्या कह रहा हूँ क्या नहीं, क्योंकि इस समय यही स्थिति बनने वाली है। क्योंकि जो आप कह रहे हैं वही कहिए, अर्थात सामने वाला वही समझ रहा है क्या, ये समझना जरूरी है। और आज आपने कुछ कहा और कल कुछ कहा, इसमें आप फंस जाएंगे। इसलिए जो भी आपको कहना है, जो भी करना है, तो आपको क्लियर, मतलब एक अंतिम निर्णय में आपको पहुंचना होगा। और सामने वाला वही समझ रहा है जो आप कह रहे हैं कि नहीं, इस बात को भी समझना होगा।
क्योंकि द्वंद्व योग बनने जा रहा है और खासकर देखा जाए तो वृषभ राशि के लोगों के लिए कहीं ना कहीं ये बेहद जरूरी है और व्यापारियों के लिए तो और भी ज़्यादा। हाँ, एक अच्छी बात जरूर है कि यहाँ पर मंगल सपोर्ट करेंगे एक तरफ, परंतु ये 15 तारीख के बाद फिर तकलीफें होंगी। तो 15 तारीख के बाद, 15 मार्च के बाद सावधान रहिएगा। एक अच्छी बात है कि 15 मार्च को जहाँ पर मंगल का परिवर्तन होगा वहीं पर शनिदेव उदय हो जाएंगे, तो ये भी आपको सपोर्ट करेंगे। तो ये थोड़ी पॉजिटिव बात है। और इसके अलावा देखा जाए तो प्रिय दर्शकों, जहां मैंने कहा विद्यार्थियों को लाभ होगा, वहीं विद्यार्थियों को नहीं खाली हर व्यक्ति को, कोई भी निर्णय ले रहे हैं वहां पर भी सावधान रहिए, क्योंकि जड़ बुद्धि योग बनने वाला है। तो ये जो जड़ बुद्धि योग बनेगा प्रिय दर्शकों, ये कहीं ना कहीं आपको निर्णय लेने में समस्याएं उत्पन्न करेगा। कई बार ऐसा होता है ना कि हम निर्णय लेते हैं और फिर बाद में हम समझ पाते हैं जब समस्याएं हो जाती हैं कि हमने यदि ये निर्णय नहीं लिया होता या ऐसा नहीं ऐसा निर्णय लिया होता तो संभावनाएं हैं कि ये समस्या ना होती। तो इसीलिए इस बार आपको ये ध्यान देना होगा। और ख़ास कर प्रिय दर्शकों, यदि आप कोई लग्जरी की चीज़ें ले रहे हैं, घर, गाड़ी, बंगला या कोई भी लग्जरी की चीज़ें, इन्हें लेते समय बेहद सावधान रहिएगा। खासकर प्रॉपर्टी लेते समय ज़रूर सावधान रहिएगा। यदि 15 मार्च के बाद प्रॉपर्टी ले रहे हैं तो थोड़ा रुक जाइए, उससे पहले ही ले लीजिए, ज़्यादा बेहतर है। प्रॉपर्टी के यदि काम करना है तो 15 मार्च से पहले ही कर डालिए, उसके बाद करेंगे तो मुझे नहीं लगता कि हाँ बहुत कुछ अच्छा होगा। ये अलग बात है कि कुंडली में यदि ग्रह स्थितियाँ सपोर्ट करें तो अच्छा हो जाए। तो 15 मार्च से पहले कर डालिए। इसके अलावा प्रिय दर्शकों देखा जाए तो और सावधानी ये रखनी है कि कोई भी बात हो धन को लेके, उसमें अब कहा जाए कि यहाँ मैं यदि शब्द कहूँ कि आपका कोई बहुत सगा ही है, वो भी यदि पैसा मांगे ना तो 15 मार्च के बाद देना नहीं है। पैसा यदि आपने दे दिया तो समझ लीजिए वो फंसने ही वाला है। अब यदि दे रहे हैं तो ये समझ के दीजिए कि वो फंस जाएगा। अब आपने 15,000 रुपये दिया किसी को तो 15,000 नहीं आने वाला, वो ऐसा समझ के दीजिएगा। तो ये सावधानियां रखनी है। अब हम उपाय की बात करें तो उपाय के रूप में प्रिय दर्शकों, एक तो भगवान सूर्य को अर्घ देना है साथ में अपनी इष्ट की आराधना करनी है। इष्ट की आराधना करना इस महीने बहुत श्रेष्ठ रहेगा। हमेशा ही अच्छा होता है, परंतु इस महीने बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जो समस्याएं हैं उनसे इष्ट ही आपकी रक्षा करने वाले हैं, बाकी और कोई नहीं। तो सूर्य को अर्घ दीजिए, इष्ट की आराधना करिए। और आपके जो इष्ट हैं तो कमेंट में बताइएगा आपके कौन इष्ट हैं। भगवान विष्णु हैं, शिव जी हैं, माता रानी हैं, कौन है आपके इष्ट, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, जिससे मुझे भी तो मालूम पड़ सके कि हाँ आप इष्ट को जानते हैं कि नहीं। हाँ, यदि आप इष्ट को नहीं जानते हैं तो चैनल की लिंक डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, जो कि Chintamani ank Jyotish करके हमने एक चैनल बनाया है। वहाँ पर एक वीडियो है जिसमें आप देख सकते हैं और समझ सकते हैं कि आपके इष्ट कौन है। तो आप जाके ज़रूर देखें, जिससे आपको क्लियर हो सके इष्ट आपके कौन हैं। और इस वीडियो को हर व्यक्ति तक पहुंचाना चाहिए आपको, क्योंकि ये जो सावधानियां हैं ये बेहद ज़रूरी है। मार्च का महीना कहना चाहिए कि लाभ का तो है जो है, उससे ज़्यादा सावधानियों का है, जिससे हर व्यक्ति को मालूम पड़ सके। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।